Hello students, welcome back to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं बेटा आप लोग? सब खैरियत से हैं? अच्छा, चलिए हम शुरू करते हैं। हमें एग्जैक्टली इस बात का इल्म है कि हम जो चैप्टर लेकर शुरू कर चुके थे Force and Motion का आ, या मोशन एंड Force का, एक ही बात है। इसके अंदर जो आज के सेशन के अंदर हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा relation between Force and Momentum। तो हम बात करेंगे एग्जैक्टली हमने Momentum के कॉन्सेप्ट को लास्ट वीडियो में डिस्कस किया है और Force को तो एग्जैक्टली जब चैप्टर शुरू हुआ था, स्टार्ट ही इस चैप्टर का Force से हुआ था, तो वहां पर मैंने काफ़ी डिटेल्ड में आप लोगों को Force का कॉन्सेप्ट दिया था। आज हम बात करेंगे इनके दरमियान इंटर रिलेशंस क्या होते हैं, क्या Force की बिहाफ पर या effect of Force on Momentum आप ये भी कह सकते हो, या किसी भी बॉडी पे आ, किस तरह से Momentum या Force असरअंदाज हो सकती है साइमल्टेनियसली, ये भी कहा जा सकता है। चलिए हम बात करते हैं, एक एक करके शुरू करते हैं और एग्जैक्टली एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन या एक ऐसी अजम्पशन हमें लेनी होगी जिस पर जो है बॉडी के Momentum के साथ साथ हम Force के दरमियान रिलेशन को समझ पाएं। ठीक है, तो मैं यहां पर अज्यूम कर लेता हूं, इसके रिलेशन को समझने के लिए मैं अज्यूम कर रहा हूं एक सिंपल बॉडी, यानी consider, consider a body, consider a body, right, consider a body of, consider a body, पहले हम लिख लेते हैं consider a body, right, of mass, of mass m। ठीक है, एक बॉडी जिसका मास है m, वो यहां पर मैं ड्रॉ कर रहा हूं सिंपली, ये हमारे पास बॉडी हो गई जिसका मास जो है वो होगा हमारे पास m, ठीक है, of mass m, moving with, moving, moving with initial, initial velocity, ठीक है, initial velocity that is vi, ठीक है। अच्छा, एक बॉडी जिसका मास है m, initially क्या हो रहा है कि एक बॉडी जो कि आपके सामने मोशन की हालत में है, तो जो भी आप ऑब्जर्व करते हो वो उस बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी हो जाती है। तो यहां पर भी कुछ ऐसा ही है कि हमारे पास एक बॉडी है जिसका मास m है, इनिशियली जो उसकी वेलोसिटी है वो यहां पर मौजूद vi से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। I means initial और v जो कि लेटर यहां पर शो कर रहा है वेलोसिटी को, तो ये पूरा सिंबलिफिकेशन जो रिप्रेजेंट कर रहा है इनिशियल वेलोसिटी को, राइट। अच्छा, क्या होगा, as the force applied and the velocity will change and it will become that, uh, VF, ठीक है, इसको हम चेंज कर लेते हैं, या फिर आप लिख, लिख सकते हो कि let the force, let the force F, let the force F changes, let the force F changes its velocity, changes its velocity and it become changes its velocity to VF, ठीक है, थोड़ा आसान कर लेते हैं, to VF। क्या हुआ, हमने एक Force अप्लाई की और Force अप्लाई करने की वजह से क्या होगा, एक तो बॉडी एक्सेलरेट होगी, एकदम झटके से आगे की तरफ जाएगी। अगर कोई चीज आपको हिट करती है तो जिस क्वांटिटी ऑफ Force के साथ कोई भी बॉडी हिट करेगी आपकी रफ्तार में उतनी वेलोसिटी का चेंज आ जाएगा। तो यहाँ चूंकि इनिशियली वेलोसिटी vi थी तो बॉडी के मोशन के अंदर जो भी चेंज आया उसकी वेलोसिटी vi से कन्वर्ट होके हो गई VF, ठीक है। उसे मैं यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है। ये हमारे पास बॉडी की फाइनल स्टेट हो जाती है। Final means final velocity, VF का मतलब क्या होगा बेटा, फाइनल वेलोसिटी। यहां पर मैं लिख रहा हूं बेटा फाइनल वेलोसिटी, ठीक है, फाइनल वेलोसिटी। ये आपके पास सिचुएशन है। So what do you think कि यार यहां पर Force और Momentum के रिलेशन पर अभी तक हम नहीं पहुंचे। फिलहाल हमने क्या किया, सिंपली एक बॉडी ली जिसका मास m था, इनिशियली उसकी वेलोसिटी vi थी, और, अ, फिर हमने ये अज्यूम कर लिया कि let the force F changes, let the force F changes its velocity to VF। एक Force जिस जो अप्लाई की गई इस बॉडी पर, अ, टुवर्ड्स लेफ्ट, अ, ताकि इस बॉडी को मूव करा सके हम राइट साइड पर, और उससे हुआ ये कि velocity will becomes VF, ठीक है, वेलोसिटी चेंज होकर हो गई VF, जिसको मैंने यहां पर दिखा दिया कि VF का मतलब फाइनल वेलोसिटी। अच्छा, डायग्राम पर जरा फोकस रहिएगा क्योंकि डायग्राम की, अ, मदे मुकाबिल ही हम सारी डेरिवेशंस को कंप्लीट करने वाले हैं। चलिए पहले हम स्टार्ट करते हैं Momentum के कॉन्सेप्ट को। मैं यहां पर फॉर्मूला लिखने जा रहा हूं Momentum का, जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस किया था। Momentum हमारे पास सिंपली होता क्या है, P is equal to mass and velocity का प्रोडक्ट P, क्योंकि हमें पता है Momentum का सिंबल है, Momentum को हम शो करते हैं P से, और Momentum बराबर होता है मास और वेलोसिटी के प्रोडक्ट के, के बराबर, ठीक है। अगर मुझे बताओ बेटा कि इनिशियल, इनिशियल Momentum क्या होगा, इनिशियल Momentum क्या होगा इस बॉडी का? जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हो। इनिशियल Momentum जो होगा, क्योंकि हमें पता है Momentum मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट है, मास को हमने m से रिप्रेजेंट किया हुआ है तो मास की जगह m आ जाएगा, और इनिशियल वेलोसिटी हमारे लिए इस बॉडी की क्या हो जाएगी, vi हो जाएगी, ठीक है। और आप चाहो तो इसको, अ, फर्दर एक स्टेप इसमें और भी बढ़ा सकते हो, आप इसे लिख दो PI, यानी इनिशियल Momentum। PI का मतलब initial Momentum which is equal to MVI। अच्छा, अब क्या हुआ, जैसे ही Force इस पे अप्लाई की गई, Force अप्लाई करने की वजह से बॉडी की वेलोसिटी में चेंज आ गया, और ये चेंज जो लेकर आया इस वेलोसिटी के अंदर वो किस टाइप का था, इनिशियल से हो गई फाइनल, तो आपका VF में चेंज आ गया। अब यहां पर मैं इसको भी, अ, नोट कर रहा हूं इन रिटर्न कि फाइनल Momentum क्या बन जाएगा इस बॉडी का, फाइनल Momentum ठीक है, फाइनल Momentum क्या बन जाएगा, इसको मोमेंट नहीं लिखना हमने, इसको Momentum लिखना है, ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाता है, इसको सही कर लेते हैं Momentum, ठीक है, इनिशियल Momentum और ये हमारे पास फाइनल Momentum है। फाइनल किया है तो इसके साथ आपने छोटा सा एफ दिखाना है, बहुत खूबसूरत सा एफ इस बात को शो करेगा ये फाइनल Momentum है, पी एफ। और क्योंकि Momentum मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट है तो मास क्योंकि चेंज नहीं होगा वो Force के लगने की वजह से, सिर्फ और सिर्फ जो चेंज आएगा वो वेलोसिटी के अंदर आएगा, तो वेलोसिटी we आई से हो जाएगी वी एफ। ये हो गया आपके पास फाइनल Momentum। और इनिशियली हम Momentum को डिस्कस करके आ चुके थे कि पी आई जो था वो बराबर था एम वी आई के, ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि इस दौरान Momentum में कितना चेंज आया, वो चेंज हम कैसे, आ, कैलकुलेट करेंगे, तो यहां नोट कर लेते हैं कि चेंज इन Momentum, ठीक है, चेंज इन Momentum, Momentum में क्या चेंज आया। और आपको पता है एग्जैक्टली हम चेंज हमेशा रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से, तो क्योंकि Momentum के चेंज की बात कर रहे हैं तो ये हो जाएगा delta P which is equal to P F minus P I, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, पी एफ यानी फाइनल वेलोसिटी जो बराबर है एम वी एफ के, इसको हम आगे बढ़ाते हैं, पी एफ की जगह रिप्लेस करते हैं, उसकी वैल्यू को पुट कर लेते हैं, पी एफ यानी M V F minus as it is, initial velocity चूंकि एम वी आई के बराबर है तो ये हो गया आपके पास एम वी आई, ठीक है। तो ये चेंज आ गया आपके Momentum के अंदर। अच्छा, अब एक और चीज मैं लिख रहा हूं, ठीक है, उसको पहले कंप्लीट कर लेता हूं, आप लोग जब तक सोचें और सोचकर एग्जैक्टली मुझे कमेंट बॉक्स पर, अ, मेंशन करें कि जो चेंज इन Momentum है उसके अंदर मजीद अगर मैं टाइम की रेस्पेक्ट के साथ चेंज लेकर आता हूं तो उसे हम किसके बराबर लेकर आ सकते हैं। Rate of change in Momentum, rate of change in Momentum, ठीक है, rate of change in Momentum की बात हो रही है। दो चेंज इन Momentum आया वो तो हम ऑलरेडी करके आ चुके हैं, M V S F V F minus M V I के बराबर होता है, तो यहां पर change in Momentum M V F minus, थोड़ा सा, थोड़ा सा हम क्योंकि डेल्टा पी की फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर चुके थे तो पहले उसे लिख लेते हैं delta P upon T, then फिर फर्दर हम उसको आगे कंटिन्यू करते हैं, M V F minus M V I divided by time. Rate का क्या मतलब होता है बेटा, यही पूछना चाह रहा था कि रेट का कॉन्सेप्ट क्या है। रेट का मतलब होता है टाइम, ठीक है, रेट का क्या मतलब होता है टाइम। अब आप ये देखना चाहते हो कि कितने टाइम के अंदर Force के लगने की वजह से, Force ने जैसे ही आपने जो Force अप्लाई की इस बॉडी पर, उस Force के अप्लाई होने के बाद इस बॉडी की Momentum में कितना चेंज आया, तो ये Momentum हम टाइम की रेस्पेक्ट से अगर कैलकुलेट करेंगे तो टाइम को हम डिवाइड कर देंगे, तो rate of change in Momentum, ठीक है, या फिर आप इसे कह सकते हो कि Momentum with respect to time, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा M V F minus M V I divide by time के बराबर।
अब फाइनली यहां पर क्योंकि मोमेंटम और Force के रिलेशन की बात हुई थी, अब तक शायद आप लोगों का, आप लोगों का माइंड क्लिक नहीं, नहीं किया होगा इस बात को कि यहां पर हम Force को कैसे रिप्लेस करने वाले हैं। Let the time, आप लोग थोड़ा सा और टाइम लें, मैं भी अपनी डेरिवेशन को कंटिन्यू कर रहा हूं और सोचते रहें। देखिए rate of change in Momentum तक आ चुके थे, उसी बात को आगे लेके चलते हैं। अच्छा, अब यहां पर क्या हो सकता है, यहां पर हम क्या कर सकते हैं, अगर आप गौर करें, क्योंकि हमें पता है बॉडी का मास कांस्टेंट है, उसमें कोई चेंज नहीं आया। अगर आया होता तो जरूर मैंने M1 और M2 करके दिखाया होता। चेंज को हमेशा किसी न किसी वेरिएबल फॉर्म के साथ आपको दिखाना होता है अगर उसके अंदर कोई चेंज है। क्योंकि कांस्टेंट है तो मैंने सेम सिंबल यूज किया है, तो अब मैं क्या कर सकता हूं, दोनों से मास को कांस्टेंट ले सकता हूं। तो आगे हम बढ़ाते हैं अपने इस, इस चीज को। तो मास को अगर मैं यहां से कॉन्स्टेंटली बाहर ले लेता हूं, कॉमन ले लेता हूं, तो क्या होगा, V F minus V I divided by time आ जाएगा आपका। अब अगर जरा गौर करें, आप लोगों को याद होगा हमारे पास इतना मार्जिन नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह पुर उम्मीद रहें, टेंशन ना लें, हम इस टॉपिक को यहीं पर कंप्लीट करेंगे। V F minus V I divide by time according to the, uh, according to first equation या बाय, बाय, uh, चलो अकॉर्डिंग ही लिखते हैं, according, according to third, uh, first equation of motion, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है बेटा, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, V F is equal to V I plus A T के बराबर है, राइट, ठीक है। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, यहां से मैं रिसेंबल करवाना चाहता हूं ताकि कंपैरिजन करके यहां पर एक्सेलरेशन को रिप्लेस कर सकूं, और इंशाल्लाह पुरउम्मीद रहे हम पहुंच जाएंगे वहां तक। अच्छा, वी एफ आपका ऐसे ही है, वी एफ आपका एज it is रहा। अब आप क्या कर रहे हो, वी आई चूंकि यहां पर इस साइड पर प्लस हो रहा है तो इस तरफ इस जानिब आएगा तो क्या होगा, वी आई माइनस हो जाएगा, और टाइम फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर जाते हैं, जल्दबाजी नहीं करते। अच्छा, उसके बाद ये हमारे पास A T as it is, यहां क्योंकि टाइम एक्सेलरेशन के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ आके क्या हो जाएगा, V F minus V I के नीचे टाइम डिवाइड हो जाएगा। तो अब आप जरा गौर करें, acceleration, acceleration according to first equation of motion किसके बराबर होती है, V F minus V I divide by time. और हमें पता है कि हम एक लो-, एक लॉ जिसको, जिसका कॉन्सेप्ट हम समझ के आ चुके होते हैं, जिसको हम ड्राइव कर चुके होते हैं, उसको हमने इंप्लीमेंट करना होता है अपकमिंग जो भी न्यू, uh, लॉज या प्रिंसिपल्स होते हैं। यहाँ पर भी हम क्योंकि इस चैप्टर के अंदर ही, uh, इक्वेशंस ऑफ मोशन को डिस्कस करके आ चुके हैं, काइनेमेटिक्स के अंदर किया था हमने, ठीक है, इसके अंदर तो हमने न्यूटन्स के लॉज को पढ़ा था। अब हम क्या करने वाले हैं, simply, uh, V F minus V I upon T जो है वो मैं, uh, इसकी जगह पर क्या रख सकता हूँ, एक्सेलरेशन रख सकता हूँ। तो यहाँ इस इक्वेशन को मैंने इक्वेशन नंबर वन का नाम दिया हुआ है, तो यहां लिख लो बेटा, putting above आ, या जस्ट लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लिखकर कितना याद रखोगे इससे बेहतर नहीं है कि हम अपने आ, अपने टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हैं बगैर टाइम लिए, ठीक है। ऑलरेडी इस वीडियो ने काफ़ी टाइम ले लिया, राइट। तो हम V F minus V I divide by time की जगह पर क्या कर रहे हैं, एक्सेलरेशन रिप्लेस कर रहे हैं, एक्सेलरेशन रिप्लेस कर रहे हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा बेटा, एम आपका एज इट इज, और करें आपका एम एज इट इज रहेगा, और V F minus V I upon T की जगह पर आप क्या कर रहे हो बेटा, एक्सेलरेशन रख रहे हो, ठीक है। तो आप जरा गौर करो, गौर करो ये किसके बराबर होता है, ये किसके बराबर होता है, एम ए जो है वो किसके बराबर होता है, यहां जो चीज चल रही थी उसको वैसे ही रहने देते हैं, डेल्टा पी अपॉन टी, ठीक है। और ये एम ए की जगह पर हम Force लिख सकते हैं। तो आपने देखा कि change in momentum, change in momentum with respect to time जो होता है वो Force के इक्वल होता है। तो ये कॉन्सेप्ट इस बात को बता रहा है कि Momentum के साथ अगर गौर करें एकदम डायरेक्ट रिलेशन है, Force के अप्लाई होने से या Force लगने की वजह से किसी भी बॉडी पर जो चेंज आता है वो Momentum के अंदर चेंज आता है। तो आप लिख सकते हो, या इस बात को याद रखना बेटा आगे इंशाल्लाह, क्योंकि न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं, वहां पर पता नहीं किस तरह की मुख्तलिफ सिचुएशंस हो सकती हैं, so be ready for that कि इंशाल्लाह याद रखिएगा Force के अप्लाई होने से Momentum के अंदर चेंज आता है। और ये बात कहीं कहीं नहीं सुना रहा हूं, सिंपली आप लोगों के सामने इस सेशन के अंदर हम इस बात को प्रूव करके आ चुके हैं कि Force जो है वो Momentum के change in momentum with respect to time जो है Force उसके इक्वल होगा। चलिए हम अपने सेशन को यहीं पर इख्तिताम करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस चैप्टर से कनेक्टेड नेक्स्ट जो भी टॉपिक होगा उस पर इंशाल्लाह मैं हाजिर होता हूं। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।